हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम हमारा मैथ्स का फिफ्थ चैप्टर जिसका नाम है फ्रैक्शंस, ये हम करने वाले हैं। मैं आपको इसका Problem Set 17 आज कराने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जहां पर आपको, अ, जहां पर आप क्लिक करोगे तो आपको पांचवी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और उस वीडियो में आपके जो बाकी के प्रॉब्लम सेट है इस चैप्टर के वो भी मिल जाएंगे वो, उस प्लेलिस्ट में, वहां से आप देख सकते हो। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। देखो Problem Set 17 में हमें क्या बोला गया है, पहला write the proper number in the box. देखो यहाँ पे हमें न-, प्रॉपर नंबर लिखना है, जो यहाँ पे, अ, आना चाहिए वो हमें लिखना है। लेकिन बच्चों ये प्रॉब्लम सेट स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ मालूम रहना चाहिए कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होता है, फ्रैक्शन क्या होता है, न्यूमरेटर क्या होता है, डिनोमिनेटर क्या होता है। उसके बाद ही आप ये प्रॉब्लम सेट कर सकते हो। तो पहले वो हम सीख लेते हैं। देखो बच्चों फ्रैक्शन क्या होता है। अभी देखो यहां पे समझ लो मैंने लिख दिया टू, टू बाई थ्री। तो देखो ये जो टू अपॉन थ्री है ना, इसे हम बोलते हैं फ्रैक्शन। और जो ऊपर वाला ये है ना, इसको हम बोलते हैं न्यूमरेटर और नीचे वाले को हम बोलते हैं डिनोमिनेटर, ठीक है। अब देखो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होता है, अगर हम इस फ्रैक्शन को सेम नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे तो जो हमें फ्रैक्शन मिलता है वो होता है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। अब समझ लो ये हमारे पास है टू अपॉन थ्री, ओके, हम इक्वल टू का साइन डालते हैं। अब समझ लो हम दोनों ऊपर और नीचे दोनों नंबर को हम मल्टीप्लाई करते हैं थ्री से, तो क्या हम करेंगे two multiplied by three upon three multiplied by three, तो हमें आंसर क्या मिलेगा, टू थ्री जार क्या होगा सिक्स, और थ्री थ्री जार क्या होगा नाइन। तो देखो हमने ऊपर वाले नंबर को थ्री से और नीचे वाले नंबर को थ्री से मल्टीप्लाई किया है सेम नंबर से, तो हमें क्या मिला है सिक्स अपॉन नाइन। तो ये हो गया इस फ्रैक्शन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, क्योंकि हमने ऊपर नीचे वाले को सेम से मल्टीप्लाई किया है। चाहे तो आप ऊपर वाले को फोर से नीचे वाले को फोर से भी कर सकते हो या फाइव से भी कर सकते हो दोनों को, लेकिन दोनों नंबर सेम रहना चाहिए मल्टीप्लीकेशन का, तब आपको मिलेगा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। ओके, अब देखो अब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं कि इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हम डिवाइड करके कैसे निकालते हैं। तो देखो अब एक और हम नंबर ले लेते हैं, जैसे कि nine by nine upon twelve, okay, ये नंबर है। अब इस, इस फ्रैक्शन को हमें ऐसे नंबर से डिवाइड करना है जो ऊपर और नीचे दोनों को डिवाइड कर सके, ऐसा नंबर हमें चूज करना है। तो देखो कौन से टेबल में ऊपर और नीचे का दोनों नंबर जाता है। अब देखो कौन सा टेबल है, थ्री का टेबल देखो, थ्री के टेबल में नाइन भी जाता है, नाइन भी आता है और ट्वेल्व भी आता है। देखो थ्री थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व। तो देखो थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, दोनों इसमें आ रहा है, ठीक है। तो हम कैसे कर सकते हैं इसको, nine divided by three upon twelve divided by three, तो हमें क्या मिल जाएगा, देखो थ्री थ्री ज़ार नाइन और ये थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व हो जाएगा। तो देखो हमें डिवाइड करके ये मिला, मतलब कि हम जब डिवाइड करेंगे ना तो हमें दोनों नंबर को एक कॉमन नंबर से डिवाइड करना है, जो दोनों नंबर डिवाइड होना चाहिए उस नंबर से, ठीक है। तो हमें मिलेगा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन डिवाइड करके। ओके, आपको समझा ये। अब इस तरीके से हम ये एक्सरसाइज करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो बच्चों, जो आपको प्रॉब्लम सेट में दिया गया है, ये सारे क्वेश्चन मैंने लिखा है, मैं हम सॉल्व करते करते हैं साथ में, आप भी पेन और बुक लेकर बैठ जाओ, हम साथ में करते हैं। ओके, यहाँ पे देखो ये है Problem Set 17 आपका, जो मैंने लिख के रखा है आपके लिए। अभी देखो क्वेश्चन वन क्या है हमें यहाँ पे, one upon two is equal to, यहाँ पे देखो ऊपर कुछ भी नहीं दिया है लेकिन नीचे ट्वेंटी दिया है। यहाँ पे हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना के दिया है, लेकिन एक नंबर मिसिंग है ऊपर वाला जो हमें लिखना है, ठीक है। तो देखो बच्चों, मैंने आपको क्या बताया है, अगर आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है तो आपको मल्टीप्लाई सेम नंबर से या डिवाइड करना पड़ता है। अब यहाँ पे देखो आपको ऑलरेडी आंसर दिया है, ये लोग ने मल्टीप्लाई करके आंसर निकाला है या डिवाइड करके, ये हमको पता लगाना है। अगर आपको ये पता लगाना है तो एक सिंपल तरीका है, इस नंबर से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से अगर ये बड़े रहे नंबर तो समझ लो मल्टीप्लाई करके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाला गया है। अगर ये नंबर से छोटे रहे ये नंबर तो मतलब डिवाइड करके निकाला गया है, ठीक है। अगर समझ लो यहाँ पे आपको कुछ नहीं दिया, यहाँ पे दिया है, तो यहाँ वाला भी चेक करने का कि ऊपर वाले से बड़ा है या छोटा। अगर ये नंबर बड़ा रहा तो मतलब मल्टीप्लाई करके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाला गया है, अगर इस नंबर से छोटा रहा मतलब डिवाइड करके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाला गया है। ये केस में देखो यहाँ पे टू है, यहाँ पे ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी इससे बड़ा है, मतलब इन्होंने मल्टीप्लाई करके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाला है। तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखो टू के टेबल में बच्चों ट्वेंटी कब आता है, टू का टेबल पढ़ो, देखो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू एट ज़ार सिक्सटीन, टू नाइन ज़ार एटीन, टू टेन ज़ार ट्वेंटी हो रहा है। मतलब टू, जब टू को आप टेन, टू टेन ज़ार करोगे तब हो रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, टेन से ऊपर और नीचे दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं one, one upon two is equal to, हमें टेन से करना मल्टीप्लाई, ठीक है। तो one into multiplied by ten upon two multiplied by ten, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, देखो, आप वन को टेन से मल्टीप्लाई करोगे, आपका क्या आ जाएगा आंसर? वन को टेन से करोगे तो? अगर आप वन से टेन को करोगे तो आपका आंसर आएगा टेन। ऊपर टेन आ जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा? टू टेन सर क्या होता है? ट्वेंटी होता है ना, तो ट्वेंटी आ जाएगा। ओके, तो हमें क्या आंसर मिला? हमारा आंसर है टेन, तो हम यहाँ पे टेन लिख देते हैं। ओके, ये हमारा आंसर आ गया है। अभी आगे बढ़ते हैं। अब देखो सेकंड में आपको क्या है, सेकंड में अगर आप देखोगे, सेकंड में आपको दिया गया है थ्री अपॉन फोर, और उसके देखो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको निकाल के दिया गया है, क्या है? फिफ्टीन बाय, यहाँ पे आपको लिखना है, फिल करना है। अब देखो ये जो नंबर है इस नंबर से बड़ा है कि छोटा बताओ? बिल्कुल सही बच्चों, ये बड़ा है, फिफ्टीन तो थ्री से बड़ा है, ये तो आपको तो मालूम है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे कैसे निकाला इक्विवेलेंट फ्रैक्शन? मल्टीप्लाई करके निकाला है, क्योंकि नंबर बड़ा है ये वाला। तो देखो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें थ्री के टेबल में देखना है फिफ्टीन कब आता है। थ्री का टेबल पढ़ो, थ्री वन जार थ्री, थ्री टू जार सिक्स, थ्री थ्री जार नाइन, थ्री फोर जार ट्वेल्व, थ्री फाइव जार फिफ्टीन। मतलब थ्री फाइव जार फिफ्टीन होता है, मतलब कि हमें ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो करते हैं हम, यहाँ पे लिखते हैं three upon four is equal to three multiplied by five upon four multiplied by five. तो हमें क्या मिलेगा आंसर? थ्री फाइव जार क्या होता है? थ्री फाइव जार होता है फिफ्टीन, जो ये है, ठीक है, थ्री फाइव जार फिफ्टीन, ऊपर वाला हमने निकाल दिया, अब नीचे वाला भी हमें आंसर मिलेगा। फोर फाइव जार क्या होता है? फोर फाइव जार क्या होता है बच्चों? ट्वेंटी होता है ना। टेबल याद कर लो, बिना टेबल के आप नहीं कर पाओगे। टेबल वन टू ट्वेंटी लर्न कर लो आप। हाँ, फोर फाइव जार होता है ट्वेंटी, तो हम यहाँ पे ट्वेंटी लिख देते हैं, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ गया? फिफ्टीन बाई ट्वेंटी। तो हमारा ये जो ब्लैंक है इसमें क्या आ जाएगा? ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी लिख देते हैं, ठीक है। अभी चलो थर्ड नंबर की तरफ चलते हैं। थर्ड में हमें क्या दिया गया है यहाँ पे? थर्ड में हमें है nine by eleven is equal to eighteen by, यहाँ पे आपको नहीं दिया है, यहाँ पे हमें फिल करना है। तो देखो यहाँ पे भी हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाल के दिया गया है, खाली हमें एक ये नहीं दिया गया जो हमें फिल करना है। अब देखो यहाँ पे ये जो नंबर आपको दिया गया है, ये नंबर इससे न्यूमरेटर से बड़ा है कि छोटा बताओ? एटीन नाइन से बड़ा होता है कि छोटा? बड़ा होता है ना। तो मतलब यहाँ पे भी ये जो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाला है ये मल्टीप्लाई करके निकाला है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं हमारा nine by eleven is equal to, अब देखो नाइन का टेबल आपको याद है, आपको लर्न है, नाइन का टेबल पढ़ो और जब एटीन आएगा वहां पे रुक जाओ। देखो नाइन वन जार नाइनटीन, नाइन टू जार एटीन, मतलब कि ये नंबर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब एटीन मिलेगा। इसका मतलब हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे करते हैं nine multiplied by two upon eleven multiplied by two, तो हमें आंसर क्या मिलेगा?
यहाँ पे नाइन टू ज़ार एटीन है और हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, इलेवन टू ज़ार क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू। तो यहाँ पे हमें ट्वेंटी टू मिल जाएगा। तो मतलब हमारा आंसर क्या है, ये जो बॉक्स में हमें लिखना है ट्वेंटी टू, तो आप यहाँ पे ट्वेंटी टू लिख दो। ओके, तो ये हो गया हमारा थर्ड। अब चलते हैं फोर्थ पे। फोर्थ में देखो हमें क्या दिया गया है। फोर्थ में देखो हमें दिया गया है ten, ten upon forty is equal to, हमें ऊपर कुछ नहीं दिया लेकिन नीचे हमें दिया गया है एट। अब देखो बच्चों यहाँ पे हमें ऊपर कुछ भी नहीं दिया गया लेकिन नीचे एट दिया गया है। यहाँ पे भी हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना के दिया गया है लेकिन ऊपर वाला मिसिंग है जो हमें लिखना है। अब देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में फोर्टी है, यहाँ पे एट है, तो ये वाला नंबर इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ? एट फोर्टी से बड़ा है या छोटा है? छोटा है ना, मतलब ये वाला इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो बनाया गया है ये डिवाइड करके बनाया गया है क्योंकि ये, ये वाला जो नंबर है ये छोटा है इससे। तो आपको देखो, आप एट के टेबल में देखो फोर्टी कब आता है, पढ़ो अभी आप, एट वन ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, एट फोर ज़ार थर्टी टू, एट फाइव ज़ार फोर्टी। मतलब जब भी हम फोर्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा एट, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा, तब जाके हमें मिलेगा ये ऊपर वाला नंबर, ठीक है, जो न्यूमरेटर में आएगा। तो हम करते हैं, देखो यहाँ पे हमारा क्या है, ten upon forty is equal to, हमें किससे डिवाइड करना है, फाइव से। तो ten divided by five upon forty divided by five. Okay, देखो जब भी मल्टीप्लीकेशन करना रहता है ना तो हम यहां वाले नंबर के टेबल में देखते हैं कि ये वाला कब आता है। जब भी हमें डिवीजन करना रहेगा ना तब इस वाले नंबर का टेबल पढ़ने का और देखने का ये नंबर कब आता है इस वाले नंबर के टेबल में, तो वो नंबर से डिवाइड करना रहता है हमें। ओके, अब देखो इज इक्वल टू का साइन डालो। अब देखो टेन को जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो देखो क्या होगा, फाइव टू ज़ार टेन होता है ना, तो मतलब फाइव टू ज़ार टेन, तो आपका ऊपर आ जाएगा टू, और नीचे क्या है देखो फाइव एट ज़ार फोर्टी होता है ना, आपको पता है, तो फाइव एट ज़ार फोर्टी। ओके, तो हमें क्या मिला, हमारा जो आंसर रहेगा वहां पे क्या रहेगा, टू रहेगा। देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर में तो एट है मालूम है, न्यूमरेटर में हमारा क्या रहेगा टू, तो यहाँ पे आप, यहाँ पे आप टू लिख दो।
ठीक है, अब चलो फिफ्थ की, फिफ्थ की तरफ चलते हैं हम। फिफ्थ में हमें क्या दिया गया है? फिफ्थ में हमें है fourteen by twenty six, fourteen upon twenty six is equal to, यहाँ पे हमें कुछ नहीं है लेकिन उसके नीचे डिनोमिनेटर में थर्टीन है। अब देखो, अब आप पता लगाओ ये जो डिनोमिनेटर में नंबर है इस वाले डिनोमिनेटर से बड़ा या छोटा है। थर्टीन ट्वेंटी सिक्स से छोटा होता है, ये तो आपको मालूम है। अब आपको क्या करना है, देखना है कि थर्टीन के टेबल में ट्वेंटी सिक्स कब आता है। देखो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन, थर्टीन टू ज़ार क्या होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है। मतलब क्या, जब हम इस नंबर को टू से डिवाइड करेंगे तब हमें थर्टीन मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ, हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को टू से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम लिखते हैं यहाँ पे fourteen upon twenty six is equal to fourteen divided by two upon twenty six divided by two is equal to. अब देखो टू के टेबल में फोर्टीन का बताया, टू वन टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू सेवन ज़ार फोर्टीन। मतलब ये टू सेवन ज़ार फोर्टीन होगा तो हमारा यहाँ पे सेवन आ जाएगा अपॉन, अब देखो ट्वेंटी सिक्स है यहाँ पे और यहाँ पे हमारा टू है, तो ट्वेंटी सिक्स के टेबल में टू कब आता है ये देखने के लिए पहले आपको सिक्स को डिवाइड करना है। टू थ्री ज़ार सिक्स होता है तो थ्री लिख दो पहले, उसके बाद देखो टू वन ज़ार टू होता है तो वन लिख दो, हमारा आंसर मिल गया। देखो नीचे थर्टीन है ना, देखो थर्टीन आ गया, ऊपर हमारा जो ये बॉक्स में आएगा वो रहेगा सेवन, तो ऊपर हम लिख देते हैं सेवन। ठीक है, सेवन लिख दिया हमने ऊपर। अब अगले नंबर पे आते हैं, सिक्स में हमें क्या है, सिक्स अगला फ्रैक्शन हमें क्या दिया गया है, यहाँ पे देखो आपको है, यहाँ पे देखो बॉक्स है, नीचे थ्री है डिनोमिनेटर में, is equal to four upon six. यहाँ पे देखो आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन दिया गया है, आपको जो फ्रैक्शन क्वेश्चन वाला जो फ्रैक्शन है ना वो आपको फॉर्म करना है। अब आपको पता लगाना है कि यहाँ पे आपका क्या आएगा आंसर। ठीक है, अब देखो यहाँ पे भी हमें सेम वही करना है। अब समझ लो ये हमारा क्वेश्चन है, हाँ, तो आपको अब देखना है कि जो हमारा डिनोमिनेटर है वो इस नंबर से बड़ा है कि छोटा है, बताओ। जैसे हमने यहाँ पे किया था ना, ये सब में सेम वही करना है, खाली अब हम ये तरफ शिफ्ट हो गए हैं। देखो यहाँ पे क्या है, थ्री है, यहाँ पे सिक्स है, मतलब ये नंबर छोटा है, तो मतलब जब हम इसको डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा ये वाला नंबर। ठीक है, क्योंकि छोटा है ना तो हमें डिवाइड करके मिला। अगर ये नंबर बड़ा रहता तो मतलब हमें मल्टीप्लाई करना पड़ता। तो देखो थ्री के टेबल में सिक्स कब जाता है? देखो थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, मतलब कि जब हम सिक्स को टू, टू से जब हम डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा थ्री। तो मतलब हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे लिखो four upon six is equal to four divided by two upon six divided by two. तो देखो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, टू टू जार फोर, तो मतलब हमारा ऊपर टू आ जाएगा और नीचे क्या आएगा टू थ्री जार सिक्स, तो नीचे आपका थ्री आ जाएगा। ओके, तो मतलब हमें आंसर क्या मिला हमारा, देखो नीचे थ्री आ गया है हमारा ये डिनोमिनेटर वाला, न्यूमरेटर में क्या आएगा टू आएगा, तो आप यहाँ पे टू लिख दो। ओके, ये हो गया हमारा। अभी सेवेंथ पे चलते हैं। सेवेंथ में क्या दिया गया है यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको है वन, न्यूमरेटर में वन है, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं दिएगा, और हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या दिया गया है, फोर अपॉइंट ट्वेंटी दिया गया है। ठीक है, तो हमें देखो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें वही मेथड यूज करना है जो हम बाकी में यूज किए हैं। ऊपर वाला नंबर जो वन है ये इस नंबर से न्यूमरेटर से बड़ा है कि छोटा है? छोटा है, मतलब हमें जो आंसर मिला है वो डिवाइड करके मिला है क्योंकि ये नंबर छोटा है। ठीक है, तो देखो बच्चों वन के टेबल में फोर कब आता है, देखो वन वन जार वन, वन टू जार टू, वन थ्री जार थ्री, वन फोर जार फोर, मतलब जब आप वन का टेबल फोर टाइम्स पढ़ोगे तो फोर मिलेगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें ये ऊपर वाले नंबर को और नीचे वाले को मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, तो हमें जाके मिलेगा हमारा ये जो नीचे आंसर है वो। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं four upon four upon twenty is equal to, हमें वन फोर जार फोर मिले ना, मतलब वन फोर जार फोर मतलब हमें four, four divided by four upon twenty divided by four करना है। ओके, इज इक्वल टू का साइन डालो, फोर वन जार फोर मतलब ऊपर वन आ गया, देखो हमारा न्यूमरेटर में वन है, वन आ गया, अपॉन देखो फोर फाइव जार ट्वेंटी होता है ना, देखो फोर वन जार फोर, फोर टू जार एट, फोर थ्री जार ट्वेल्व, फोर फोर जार सिक्सटीन, फोर फाइव जार ट्वेंटी, तो यहाँ पे हमारा नीचे आ जाएगा फाइव। ठीक है, यहाँ पे आप फाइव लिख दो। इसका मतलब क्या हुआ, हमें आंसर क्या मिल गया जो हमारा बॉक्स में आएगा फाइव। ओके, फाइव लिख दो। ठीक है, एट्थ वाले पे चलते हैं अभी हम। एट्थ में हमें क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको न्यूमरेटर में कुछ भी नहीं है, डिनोमिनेटर में फाइव है, और यहाँ पे आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन दिया है टेन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो देखो बच्चों, आप सिंपली वही करो, ये वाला नंबर जो हमें है इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ, छोटा है, ठीक है, छोटा है ना, मतलब हमें डिवाइड करके ये वाला नंबर मिलेगा जब हम इसको डिवाइड करेंगे। तो 20, देखो तो 5 के टेबल में 25 कब आता है पढ़ो, देखो 5 वन ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव, मतलब फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव हो रहा है। मतलब कि हमें डिनोमिनेटर को जब हम 5 से डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा 5। इसका मतलब हमें दोनों नंबर को 5 से डिवाइड करना है तब हमें ऊपर वाला भी मिलेगा। तो लिखते हैं यहाँ पे ten upon twenty five is equal to किससे हमें डिवाइड करना है, 5 से, तो ten divided by five upon twenty five divided by five is equal to क्या आएगा आपका आंसर। देखो फाइव टू ज़ार टेन, टेन फाइव, फाइव के टेबल में कब जाएगा, फाइव टू ज़ार टेन हो तो हमारा 2 आ गया यहाँ पे, और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव होता है तो हमारा 5 नीचे आ जाएगा। ओके, तो मतलब हमारा जो ये बॉक्स में आंसर रहेगा वो क्या है, देखो डिनोमिनेटर में हमें 5 मिला, न्यूमरेटर में हमारा 2 आएगा, तो आप यहाँ पे 2 लिख दो, ठीक है। हमारा हो गया पहला वाला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखो सेकंड क्वेश्चन आपको क्या है, सेकंड में आपको है यहाँ पे find an equivalent fraction with denominator 18 for each of the following fractions. यहां पे आपको क्या बोल रहे हैं बच्चों कि जितने फ्रैक्शन दिए गए हैं, देखो 1 2 3 4 5 6, ये सारे फ्रैक्शन का आपको एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए। मतलब कि समझ लो हमारा ये फ्रैक्शन है, उसका नीचे वाला नंबर 18 रहना चाहिए, ये कंडीशन हमें दी गई है, ठीक है। चलो अभी हम करते हैं। तो बच्चों आप, आप भी पेन और बुक लेकर बैठ जाओ, साथ में करते हैं हम। यहाँ पे देखो क्वेश्चन 2 मैंने आपके लिए लिख के रखा है, क्वेश्चन है ये हमारा जिसका डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए। और ये देखो पहला क्वेश्चन क्या आपका वन अपॉन टू। हमें क्या कंडीशन बोली गई है बच्चों कि हमारा डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए। समझ लो ये हमारा क्वेश्चन है, देखो यहाँ पे वन अपॉन टू ये हमारा क्वेश्चन है। अब बोल रहे हैं कि आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाना है जिसका, देखो जिसका डिनोमिनेटर मतलब नीचे वाला नंबर 18 रहना चाहिए। जितने भी नंबर्स हमें दिए गए हैं, ये जो सारे नंबर्स है ना, ये सारे नंबर्स का डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए। मतलब न्यूमरे, सॉरी, जो नीचे वाला नंबर है वो 18 रहना चाहिए और ऊपर वाला जो नंबर है वो हमें नहीं पता है, वो हमें नहीं मालूम है, क्वेश्चन मार्क है, ठीक है, हमें नहीं पता है ऊपर वाला नंबर क्या है, तो अब हमें ये ढूंढना पड़ेगा। ओके, तो कैसे करना है ये देखो यहाँ पे वही सेम करना है बच्चों जैसे मैंने आपको बताया था।
यहाँ पे हमारे पास न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों हैं, तो इस नंबर का यूज करते हुए हम ऊपर वाला नंबर ढूंढ सकते हैं। तो देखो ये वाला नंबर इस नंबर से बड़ा है कि छोटा है? 18 2 से बड़ा है, आपको भी पता है। तो अब देखो 2 के टेबल में 18 कब जाता है? पढ़ो 2 का टेबल, देखो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू एट ज़ार सिक्सटीन, टू नाइन ज़ार एटीन। मतलब 2 के टेबल में 18 कब आता है? टू नाइन ज़ार एटीन। तो हम क्या करेंगे, ऊपर और नीचे वाले नंबर को हम 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो देखो हमारा क्या है, one upon two is equal to क्या है हमारा, one into nine upon two into nine. तो अब हमें आंसर मिल जाएगा हमारा। तो देखो क्या आएगा, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन टू ज़ार एटीन। मतलब जो हमारा आंसर है क्या रहेगा, यहाँ पे ऊपर वाला नंबर रहेगा 9। हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जब हम वन बाई टू का निकालेंगे, वन, वन अपॉन टू का जब हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालेंगे तो हमें मिलेगा नाइन बाई एटीन, जिसका डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए। ये हमारा आंसर है, ठीक है। ऐसे आपको करना है, ओके। अब चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, अभी देखो सेकंड क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है। सेकंड में हमारा टू अपॉन थ्री। तो अब देखो इसका हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए, ये कंडीशन है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं कि हमें एक फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर 18 रहना चाहिए, ऐसा बोला गया है, और जो उसका न्यूमरेटर है वो हमें पता नहीं है, वो हमें निकालना है, ठीक है। तो अब देखो ये जो नंबर है इस नंबर से देखो ये हमारे पास फ्रैक्शन पूरा है, 2 न्यूमरेटर में 2 है, डिनोमिनेटर में 3 है, मतलब इसका यूज करके हम ये न्यूमरेटर में क्या रहेगा वो हम पता लगा सकते हैं। तो देखो ये जो 3 है डिनोमिनेटर में और यहाँ पे 18 है, तो ये 18 3 से बड़ा है कि छोटा है बताओ? बिल्कुल सही, ये जो 18 है 3 से बड़ा है, मतलब हमें मल्टीप्लाई करके ये वाला नंबर मिलेगा। तो 3 के टेबल में 18 कब आता है, पढ़ो टेबल, देखो थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ार एटीन, ठीक, ठीक है। तो मतलब हमें 3 को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 6 से तो हमें 18 मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ, हमें ऊपर और नीचे दोनों नंबर को थ्री से मल्टी, सॉरी सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं two upon three is equal to Two multiplied by six upon three multiplied by six is equal to हमें क्या मिलेगा? टू सिक्स जार क्या होता है बच्चों? ट्वेल्व होता है ना? Two six are twelve upon three six are eighteen. अभी अभी हमने टेबल पढ़ा था एटीन। तो मतलब बच्चों हमें क्या मिला, जो ऊपर यहाँ पे रहेगा न्यूमरेटर में वो हमारा रहेगा ट्वेल्व। तो हम फाइनल आंसर लिख सकते हैं कि two upon three is equal to twelve upon eighteen. ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। अब अगले वाले नंबर पे आते हैं। अगले अगले वाले नंबर पे हमें क्या दिया गया है? फोर अपॉन सिक्स। अब इसका हमें एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर एटीन रहना चाहिए। तो मतलब हमारे पास इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ऑलरेडी दिया गया है जिसका डिनोमिनेटर एटीन है। हमें क्वेश्चन में बोला गया था ना, देखो ये क्वेश्चन है ना, ये अभी हम यही वाला कर रहे हैं। यहाँ पे हमें ये सारे हमको करना है जिसका डिनोमिनेटर एटीन रखना है। तो हमने देखो अभी थर्ड वाला लिखा, हमें न्यूमरेटर इसका पता नहीं है, न्यूमरेटर हमें निकालना है, ओके। अब हम करते हैं इसको, देखो अब ये जो यहाँ पे हमारे पास न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों है, ये कंप्लीट फ्रैक्शन है हमारे पास, लेकिन यहाँ पे हमारे पास न्यूमरेटर नहीं है, मतलब इसका यूज करके हम यहाँ पे निकाल सकते हैं कि इसका न्यूमरेटर क्या आना चाहिए। तो यहाँ पे देखो एटीन है और यहाँ पे डिनोमिनेटर में सिक्स है, तो ये एटीन सिक्स से बड़ा है कि छोटा है? बिल्कुल सही, बड़ा है सिक्स से, ठीक है। बड़ा है मतलब हमें ये मल्टीप्लाई करके मिला है, ये ये जो डिनोमिनेटर में नंबर है, ओके। अगर छोटा रहता ना तो हमें डिवाइड करके मिलता मिला रहता, ओके। अब देखो सिक्स के टेबल में एटीन कब आता है, पढ़ो, सिक्स वन ज़र सिक्स, सिक्स टू ज़र ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़र एटीन। मतलब हम जब सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें एटीन मिलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें जब हम फोर को थ्री से भी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये न्यूमरेटर मिल जाएगा। तो क्या रहेगा आपका यहाँ पे, four upon six is equal to किससे हमें मल्टीप्लाई करना है, थ्री से दोनों को। तो four multiplied by three upon six multiplied by three is equal to क्या मिलेगा हमें, फोर थ्री जार क्या होता है, ट्वेल्व अपॉन सिक्स थ्री जार क्या होता है, एटीन। तो हमें क्या मिल गया आंसर, एटी सॉरी ट्वेल्व। देखो ये डिनोमिनेटर एटीन है, न्यूमरेटर हमें क्या मिल गया ट्वेल्व, मतलब यहाँ पे ट्वेल्व रहेगा। तो आप फाइनल आंसर कैसे लिख दोगे, यहाँ यहाँ पे आप लिख सकते हो four upon six is equal to twelve upon eighteen. ये हमारा है फाइनल आंसर, ओके। अभी चलो अगले नंबर पे चलते हैं। अगला नंबर हमें क्या दिया गया है यहाँ पे, टू अपॉन नाइन ये हमें फ्रैक्शन दिया है और बोले है इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर 18 हो, मतलब हमें हमारे पास डिनोमिनेटर है 18, क्वेश्चन में बोला गया था ना, न्यूमरेटर हमें पता करना है क्या रहेगा अगर डिनोमिनेटर 18 रहेगा तो। तो हम करते हैं, देखो अब यहाँ पे आपके पास डिनोमिनेटर में 18 है और यहाँ पे 9 है, तो 18 9 से बड़ा है कि छोटा है? बड़ा है, ठीक है। मतलब हमें ये जो 18 मिला है ये हमें मल्टीप्लाई करके मिला है। तो 9 के टेबल में 18 कब आता है? देखो नाइन वन ज़र नाइन, नाइन टू ज़र एटीन, तो मतलब हम जब 9 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें 18 मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ, हमें दोनों नंबर को 2 से मल्टीप्लाई करके हमारा न्यूमरेटर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं two upon nine is equal to, किससे हमें करना है? 2 से करना है मल्टीप्लाई, तो ऊपर वाले नंबर को भी 2 से करना है, two multiplied by two upon nine multiplied by two is equal to two two ज़र क्या होगा? फोर अपॉन नाइन टू ज़र क्या होगा? एटीन। तो हमें क्या मिला बच्चों, न्यूमरेटर में हमारा आएगा 4। ओके, तो हम फाइनल आंसर कैसे लिख देंगे, यहाँ पे हम लिख सकते हैं two upon nine is equal to हमारा न्यूमरेटर में आएगा 4, तो four upon eighteen, four upon eighteen. Okay, ये हो गया हमारा फोर्थ वन। अब इस फिफ्थ पे चलते हैं। फिफ्थ में हमें क्या दिया गया है, यहाँ पे देखो फिफ्थ में हमें सेवन अपॉन नाइन, अब इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका ऑलरेडी हमें डिनोमिनेटर दिया गया है। डिनोमिनेटर में क्या है? 18 है, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिनोमिनेटर में 18 लिख देते हैं और हमारा न्यूमरेटर जो है वो हमें निकालना है, ठीक है। अब देखो आपको कैसे करना है, अब यहाँ पे आपको देखना है 18 जो है ये 9 से बड़ा है कि छोटा है? बड़ा है, ये तो आपको मालूम अभी हमने ऊपर किया था। तो 9 के टेबल में कब जाता है 18? 9 के टेबल में 18 कब आता है? नाइन टू ज़ार एटीन होता है। तो मतलब हमें जब हम 9 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें 18 मिलेगा। तो ऊपर और नीचे वाले नंबर को दोनों को हमें हमें 2 से मल्टीप्लाई करना है तो हमें न्यूमरेटर भी मिल जाएगा। तो ऊपर हमारा देखो कैसे है, ऊपर हमारा है 7, नीचे 9 is equal to seven multiplied by two upon nine multiplied by two is equal to seven two ज़ार क्या होता है? फोर्टीन अपॉन नाइन टू ज़ार एटीन। तो देखो हमें डिनोमिनेटर 18 मिल गया, न्यूमरेटर 14 है, मतलब यहाँ पे हमारा 14 आएगा। तो फाइनल आंसर हम लिख देते हैं, कैसे लिखोगे आप? Seven upon nine is equal to fourteen upon eighteen, ठीक है। चलो भी सिक्स वाले पे चलते हैं, जो हमें लास्ट है। देखो हमारा लास्ट में क्या था, हमारा फाइव अपॉन थ्री है, इसका भी निकालना है। ये सारे नंबर्स के निकाल दिया, अभी लास्ट वाले पे हमें, चलो उसका करते हैं हम।
तो देखो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है? फाइव अपॉन थ्री जिसका हमें क्या बोला है? इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है और हमें बोला है डिनोमिनेटर हमको 18 रखना है। तो हम डिनोमिनेटर को 18 रखते हैं और न्यूमरेटर हमें पता नहीं है, जो हमें निकालना है। अब देखो, ये वाला जो नंबर है, इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ? बड़ा है ना 18 तो थ्री से बड़ा है ना तो मतलब हमको इस नंबर को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें ये नंबर मिलेगा। तो थ्री के टेबल में एटीन क्या कब आता है? पढ़ो थ्री का टेबल, देखो, थ्री वन ज़ार थ्री थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ार एटीन। तो देखो, थ्री सिक्स ज़ार एटीन होता है तो मतलब हम जब थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें एटीन मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ? हमें न्यूमरेटर में जो फाइव है उसको भी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें ये आंसर मिल जाएगा। तो लिखते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं five upon three is equal to five multiplied by six upon three multiplied by six is equal to five six ज़र क्या होता है बच्चों? टेबल पढ़ो फाइव का। फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव फाइव सिक्स ज़र थर्टी। तो मतलब हमारे यहाँ पे आएगा थर्टी अपॉन थ्री सिक्स ज़र एटीन। अभी हमने देखा था, पढ़ा था ना टेबल। तो हमारा क्या आ गया? देखो डिनोमिनेटर एटीन आ गया, न्यूमरेटर में हमारा थर्टी आएगा यहाँ पे। ओके, तो हम फाइनल आंसर हमारा लिख देते हैं। कैसे लिखेंगे हम? यहाँ पे हम लिख देंगे थर्टी, सॉरी फाइव, पहले हम five upon three is equal to ये वाला जो हमने न्यूमरेटर यहाँ पे निकाला है, थर्टी अपॉन एटीन। ओके, ये हो गया हमारा। अब चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। टेक्स्ट बुक टेक्स्ट बुक में देखो आपको क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया गया है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है, find an equivalent fraction with denominator five for each of the following fraction. देखो यहाँ पे क्या आपको बोला था, डिनोमिनेटर एटीन रखना है। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, डिनोमिनेटर फाइव रखना है। जैसे हमने यहाँ पे एटीन रखा था ना, वैसे हम यहाँ पे फाइव रखेंगे। ओके, चलो भी करते हैं। ये सारे मैंने आपके लिए लिख कर रखा है जितने भी है। ये देखो one two three four five, पांच है, पांच फ्रैक्शन है, पांचों फ्रैक्शन मैंने आपके लिए लिख के रखा है। चलो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो क्वेश्चन थ्री मैंने लिख के रखा है। पहला उसमें क्या है आपको देखो, पहला है आपको six divided by six upon five, fifteen, sorry sorry six upon fifteen है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने सिक्स अपॉन फिफ्टीन लिख के रखा है। तो देखो यहाँ पे six by six upon fifteen है। हमें क्या बोला है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर फाइव रहना चाहिए। तो मतलब हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ऐसा निकालना है जिसका डिनोमिनेटर फाइव रहना चाहिए और जो न्यूमरेटर है वो हमें ढूंढना है। ओके, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या आपका फिफ्टीन है, यहाँ पे फाइव है। तो ये वाला जो नंबर है डिनोमिनेटर में, इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ? छोटा है। मतलब जब हम इस नंबर को डिवाइड करेंगे तब हमें ये नंबर मिलेगा।
बाकी इसमें देखो क्या हो रहा था, जो ये जो डिनोमिनेटर थे देखो ये इससे बड़ा था तो हम मल्टीप्लाई करके ये आंसर मिल रहा था। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे ये छोटा है इससे, तो मतलब इसको हम डिवाइड करेंगे तब हमें ये आंसर मिलेगा। तो अब हमें क्या करना है, हमें क्या देखना है कि ये जो 5 का टेबल है ना, 5 के टेबल में 15 कब आता है, तो 5 के टेबल में जब 15 आएगा ना तो उसी नंबर से हमें उसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो पढ़ो 5, 5 का टेबल, 5 वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। देखो फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन मतलब फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन हो रहा है ना, तो मतलब हमें 15 को जब हम 3 से डिवाइड करेंगे तब हमें 5 मिलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें ऊपर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को 3 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो हमें ये वाला भी मिल जाएगा। तो करते हैं हम, यहाँ पे आप लिखो six upon fifteen is equal to six divided by three upon fifteen divided by three is equal to, ऐसे नहीं रहेगा बच्चों, ये गलत हो गया है। देखो क्या रहेगा, थ्री टू ज़ार सिक्स रहेगा तो ऊपर आपका 2 आएगा और नीचे क्या आएगा थ्री, फाइव ज़ार फिफ्टीन तो नीचे 5 आ जाएगा। ओके, तो हमें क्या मिला टू अपॉन फाइव, मतलब नीचे 5 हमारा, ऊपर न्यूमरेटर में क्या रहेगा 2 रहेगा। तो आप फाइनल आंसर कैसे लिख सकते हो यहाँ पे, six upon fifteen is equal to, देखो यहाँ पे हमारा ऊपर न्यूमरेटर में क्या आंसर मिला टू अपॉन फाइव हो गया। अगले नंबर पे आते हैं, सेकंड पे क्या है हमें देखो, सेकंड में हमें दिया गया है टेन अपॉन ट्वेंटी फाइव, जिसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है और हमें बोला है कि उसका न्यूमरेटर 5 रहना चाहिए। क्वेश्चन में हमें बोला है ना 5 रहना चाहिए, तो 5 और हमें न्यूमरेटर हमें फाइंड करना है, न्यूमरेटर क्या आएगा, ठीक है। तो चलो करते हैं हम। अब देखो ये जो नीचे वाला नंबर है इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ, 5 25 से छोटा है ना, मतलब क्या हुआ, हम जब इस नंबर को डिवाइड करेंगे तब हमें ये नंबर मिलेगा। तो 5 के टेबल में 25 कब आता है पढ़ो, देखो फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव। मतलब 5 के टेबल में जब आप फाइव फाइव ज़ार करोगे तब 25 आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, हम जब 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा 5। तो इसका मतलब ये हुआ जब ऊपर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को हम 5 से डिवाइड करेंगे तब हमें ये वाला नंबर भी मिल जाएगा। तो करते हैं चलो, ten up ten upon twenty five is equal to ten divided by five upon twenty five divided by five is equal to five two ज़ार टेन, टू आ गया, फाइव फाइव ज़ार फिफ्टीन, फाइव आ गया। तो हमें क्या मिला? टू अपॉन फाइव, मतलब हमारा जो न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा। तो हम फाइनल आंसर कैसे लिख सकते हैं? Ten upon twenty five is equal to two upon five, ये हमारा आंसर है, ठीक है। चलो भी आगे चलते हैं। अब देखो आगे आपको क्या दिया गया है, थर्ड में अगर आप देखोगे, देखो यहाँ पे क्या है आपको ट्वेल्व अपॉन थर्टी, इसका हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, जिसका हमें क्या बोला गया है कि हमको जो डिनोमिनेटर है वो हमें फाइव रखना है और न्यूमरेटर जो है वो हमें पता नहीं है, तो न्यूमरेटर हमें निकालना है। ओके, तो हम कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे आ, अभी देखो ये फाइव थर्टी से बड़ा है कि छोटा है? बड़ा है, मतलब हम जब इस नंबर को डिवाइड करेंगे तब हमें ये नंबर मिलेगा। देखो फाइव के टेबल में थर्टी कब आता है, पढ़ो। देखो फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी। तो फाइव सिक्स ज़ार थर्टी हो रहा है ना, तो मतलब हम इस नंबर को जब सिक्स से डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा फाइव। तो इन दोनों को हमें सिक्स से डिवाइड करके ये न्यूमरेटर भी मिल जाएगा। देखो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे हम लिखेंगे twelve upon thirty is equal to twelve divided by six upon thirty divided by six. तो हमें आंसर क्या मिलेगा, देखो सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व होता है, तो यहाँ पे हमारा आएगा टू न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में क्या आएगा सिक्स फाइव ज़ार थर्टी होता है, फाइव आ जाएगा। क्या मिला हमें आंसर? टू अपॉन फाइव, मतलब ये न्यूमरेटर में हमारा टू आएगा। तो हम फाइनल आंसर कैसे लिख देंगे, twelve upon thirty is equal to two upon five. Okay, चलो फोर्थ वाले पे चलते हैं। फोर्थ में हमें क्या है, देखो फोर्थ में हमारा क्वेश्चन है सिक्स अपॉन टेन, तो हमें क्या बोला है, इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालो जिसका डिनोमिनेटर फाइव हो। तो हम इज इक्वल टू का साइन डालते हैं, हमें डिनोमिनेटर फाइव रखने बोला है और जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर जो है वो हमें पता नहीं है। ओके, तो हमें फाइंड करना है। तो अब आप क्या करो, देखो यहाँ पे जो फाइव है ये इससे बड़ा है कि छोटा है बताओ, टेन से तो छोटा है ना फाइव, मतलब इस नंबर को हम जब डिवाइड करेंगे तब हमें फाइव मिलेगा। तो देखो फाइव के टेबल में टेन कब आता है, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव टू ज़ार टेन होता है, मतलब कि हमें जब हम टेन को टू से जब हम डिवाइड करेंगे तब हमें फाइव मिलेगा। तो मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को टू से डिवाइड करके हमें न्यूमरेटर भी मिल जाएगा। तो लिखते हैं हम यहाँ पे six upon ten is equal to six divided by two upon ten divided by two is equal to, तो अभी देखो टू थ्री ज़ार सिक्स होता है तो हमारा यहाँ पे थ्री आ जाएगा ऊपर, और टू फाइव ज़ार टेन होता है तो हमारा नीचे फाइव आ जाएगा। तो आंसर क्या मिला बच्चों, हमें मिला थ्री अपॉन फाइव, मतलब हमारे यहाँ पे न्यूमरेटर में थ्री आ जाएगा। तो हम फाइनल आंसर कैसे लिख देंगे, six upon ten is equal to three upon five. ठीक है, अब चलो फिफ्थ वाले पे चलते हैं हम। हमें देखो क्या है यहाँ पे twenty one upon thirty five, तो हमें यहाँ इसका क्या करना है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है जिसका डिनोमिनेटर फाइव रहेगा। तो इज इक्वल टू का साइन डालो, यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर फाइव दिया गया है वो मालूम है, न्यूमरेटर हमें पता नहीं है। तो आप देखो जो ये डिनोमिनेटर है ये फाइव थर्टी फाइव से बड़ा है कि छोटा है, छोटा है, मतलब जब इस नंबर को हम डिवाइड करेंगे तब हमें फाइव मिलेगा। तो फाइव के टेबल में थर्टी फाइव कब आता है, पढ़ो देखो फाइव वन ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़र थर्टी, फाइव सेवन ज़र थर्टी फाइव, मतलब कि फाइव सेवन ज़र थर्टी फाइव आ रहा है। मतलब जब हम इस नंबर को, ये थर्टी फाइव को सेवन से हम जब डिवाइड करेंगे तब हमें मिलेगा फाइव। तो ऊपर और नीचे दोनों को हम जब सेवन से डिवाइड करेंगे तब हमें मिल जाएगा हमारा ये न्यूमरेटर भी। तो देखो ये वाला लिखते हैं हम यहाँ पे twenty one upon thirty five is equal to twenty one divided by seven upon thirty five divided by seven is equal to seven three ज़र क्या होता है, देखो ट्वेंटी वन कब आता है, सेवन वन ज़र सेवन, सेवन टू ज़र फोर्टीन, सेवन थ्री ज़र ट्वेंटी वन, सेवन थ्री ज़र ट्वेंटी वन हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे सेवन थ्री ज़र ट्वेंटी वन हो जाएगा अपॉन सेवन फाइव ज़र थर्टी फाइव, ये हम तो हमने यहाँ पे देखा था, तो नीचे फाइव आ जाएगा हमारा डिनोमिनेटर में। ओके, तो, तो हमारा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम लिख देंगे पहले ये वाला twenty one upon thirty five is equal to, यहाँ पे हमारा क्या मिला था थ्री, तो थ्री अपॉन फाइव। ओके, ये हो गया हमारा। अब चलते हैं टेक्स्ट बुक में, देखो अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है आपको। फोर्थ क्वेश्चन में हमें दिया गया है from the fractions given below pair of the equivalent fractions. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं बच्चों हमें कि ये सारे हमें फ्रैक्शन दिए गए हैं। ओके, यहाँ से हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, इसमें से ये ढूंढ के लिखना है। ओके, तो देखो ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए लिख के रखा है, नोटबुक में हम देखते हैं वहां पे अच्छे से समझ में आएगा। ओके, तो यहाँ पे देखो बच्चों, अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, आपको क्या बोल रहे हैं कि जो Fractions दिए गए ना, इनका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन इसी में से निकालो। यहाँ पे पहला क्या है हमारा टू अपॉन थ्री, तो यहाँ पे हम लिखते हैं टू अपॉन थ्री। अब इसका हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, ठीक है। तो देखो टू के टेबल में कौन सा नंबर जाता है, देखो टू के टेबल में फाइव नहीं आता है, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स होता है, तो फाइव तो नहीं आता है, टू थ्री ज़ार सिक्स होता है, टू फोर के बाद डायरेक्ट सिक्स आता है, टू थ्री ज़ार सिक्स सेवन जाता है क्या, देखो टू थ्री ज़ार सिक्स, टू फोर ज़ार एट, सेवन भी नहीं आ रहा है, फोर्टीन आता है क्या, देखो टू फोर ज़ार एट, टू फाइव ज़ार टेन, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू सेवन ज़ार सेवनटीन। हाँ देखो टू के टेबल में सेवेंटी फोर्टीन आता है, टू सेवन ज़ार फोर्टीन होता है, लेकिन टू सेवन ज़ार फोर्टीन हो रहा है, लेकिन क्या थ्री सेवन ज़ार एटीन होता है क्या, वो अभी हमें देखना है। तो देखो आ, क्योंकि देखो बच्चों इक्विवेलेंट फ्रैक्शन कब निकलता है, जब ऊपर और नीचे दोनों नंबर को सेम से हम मल्टीप्लाई करते हैं तब निकलता है। तो देखो टू सेवन ज़ार फोर्टीन तो हो रहा है, अब थ्री सेवन ज़ार फोर्टीन हो, थ्री सेवन ज़ार एटीन होता है कि नहीं, देखो अब हम पढ़ते हैं टेबल, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ार थ्री सिक्स ज़ार एटीन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी वन हो रहा है। देखो थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन हो रहा है और यहाँ पे क्या है हमारा एटीन है, मतलब ये वाला इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं है, ये इस नंबर का नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, देखो यहाँ पे आगे क्या है, यहाँ पे फिफ्टीन है, टू के टेबल में फिफ्टीन जाता है क्या, देखो यहाँ पे हमने टू सेवन ज़ार फोर्टीन देखा था, टू एट ज़ार क्या होता है सिक्सटीन होता है, मतलब फिफ्टीन नहीं जाता है। देखो एटीन आता है क्या टू के टेबल में, टू एट ज़ार सिक्सटीन अभी हमने यहाँ पे पढ़ा था ना। अब देखो टू नाइन ज़ार क्या होता है एटीन होता है, तो मतलब एटीन जाता है, टू नाइन ज़ार एटीन होता है। अब देखो नीचे क्या है डिनोमिनेटर में ट्वेंटी सेवन है, तो थ्री देखो टू नाइन ज़ार एटीन हमें मिला है और हमने क्या सीखा है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करके हमें जो नंबर मिलेगा वो हमारा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होता है। तो टू नाइन ज़ार एटीन है, अब थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन होता है यानी वो देखना है, तो थ्री का टेबल पढ़ते हैं, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ार एटीन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ार ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन। मतलब बच्चों कि ये ट्वेंटी सेवन आ रहा है, मतलब ये हमारा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है इस नंबर का। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे two upon three is equal to हमारा ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है एटीन अपॉन ट्वेंटी सेवन। इस तरीके से आपको ढूंढना है, ओके। अभी देखो सेकंड क्या है हमारा, सेकंड हमारा है फाइव अपॉन सेवन। पहले हम देखो इस पे हम कर देते हैं कि ये हमारा हो गया है, ये वाला और ये वाला हमारा हो गया, ये दोनों नंबर को हमें नहीं देखना है, ओके। अब हम लिखते हैं फाइव अपॉन सेवन Sorry five upon seven is equal to अब देखो, अब हमें ये दोनों नंबर को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो हमें फ्रैक्शन यहाँ पे मिले। देखो फाइव के टेबल में फाइव आता है आता है फाइव वन ज़र फाइव लेकिन सेवन वन ज़र क्या होता है देखो सेवन वन ज़र इलेवन तो नहीं होता है सेवन होता है मतलब ये वाला हमारा नहीं है। अगले नंबर पे आओ सेवन आता है क्या फाइव के टेबल में? पढ़ो फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन नहीं आता है। फोर्टीन आता है क्या? पढ़ो टेबल फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन नहीं फोर्टीन भी नहीं आता है। यहाँ पे देखो फिफ्टीन आता है क्या फाइव के टेबल में? पढ़ो फाइव का टेबल इसका हम ढूंढ रहे हैं हाँ इसका फ्रैक्शन ये फ्रैक्शन का हम इक्वल फ्रैक्शन ढूंढ रहे हैं। तो देखो फिफ्टीन आता है फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन तो हो रहा है, लेकिन हमें डिनोमिनेटर को भी थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। थ्री से मल्टीप्लाई करके हमें देखना है कि थर्टी थ्री आता है कि नहीं है। तो देखो सेवन वन ज़र सेवन सेवन टू ज़र फोर्टीन सेवन थ्री ज़र ट्वेंटी वन हो रहा है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या थर्टी थ्री है मतलब ये भी हमारा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखो ऊपर क्या टेन है। फाइव के टेबल में टेन आता है क्या? पढ़ो देखो आता है फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन हाँ आता है। अब देखो फाइव टू ज़र तो फाइव वन ज़र फाइव फाइव टू ज़र टेन तो हो गया है, लेकिन ये जो डिनोमिनेटर में सेवन है तो सेवन टू ज़र क्या होता है वो देखना है हमें। तो देखो सेवन वन ज़र सेवन सेवन टू ज़र फोर्टीन देखो यहाँ पे फोर्टीन है मतलब हमारा डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर सॉरी न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर मिल गया है, क्योंकि हम जब सेम नंबर से दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारा टेन अपॉन फोर्टीन आ रहा है। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे? टेन अपॉन फोर्टीन। तो हमें हमारा ये वाला नंबर भी हो गया है, इसको भी हम सर्कल कर देते हैं कि ये अभी हमें यूज़ नहीं करना है। अब देखो थर्ड में आपको क्या है फाइव अपॉन इलेवन, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे हमारा थर्ड वाला, थर्ड वाला हम यहाँ पे लिख देते हैं अपना फाइव अपॉन इलेवन, इसका हमें ढूंढना है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। अब देखो फाइव के टेबल में सेवन आता है, नहीं आता है, क्योंकि फाइव वन ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन हो जाएगा। फोर्टीन आता है, नहीं आता है, अभी हमने देखा था फोर्टीन नहीं आता फाइव के टेबल में। फिफ्टीन आता है, हाँ, फाइव वन ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन आता है, लेकिन फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन होता है, लेकिन इलेवन थ्री ज़र थर्टी थ्री होता है क्या, वो चेक करना है। तो पढ़ो इलेवन का टेबल, इलेवन वन ज़र इलेवन, इलेवन टू ज़र ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री ज़र थर्टी थ्री, हाँ आता है, मतलब इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ये है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फिफ्टीन अपॉन थर्टी थ्री, तो हमारा ये भी हो गया। ओके, अब बचता क्या हमारा आखिरी में, seven upon nine, fourteen upon eighteen. अब देखो सेवन के टेबल में फोर्टीन आता है, सेवन वन ज़र सेवन, सेवन टू ज़र फोर्टीन, हाँ आता है। अब देखो नाइन को भी हम जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे एटीन आएगा क्या, देखो नाइन वन ज़र नाइन, नाइन टू ज़र एटीन, हाँ आ रहा है, मतलब ये इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। तो हम फोर्थ वाले लिखते हैं लास्ट में हमारा जो है, फोर्थ वाला हमारा क्या है, seven upon nine is equal to हमारा ये है फोर्टीन अपॉन 18। ओके, अब चलो आखिरी क्वेश्चन क्या है हमें देखते हैं। आखिरी क्वेश्चन हमें यहां दिया गया है, find two equivalent fraction for each of the following fractions. क्या बोल रहे हैं आपको, यहाँ पे तीन फ्रैक्शन दिया गया है, इन तीनों फ्रैक्शन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है। मैंने आपको क्या बताया बच्चों, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हम डिवाइड या मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं। हम मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, क्योंकि हमें कुछ बोला नहीं यहाँ पे, डिवाइड करके निकालो या मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करके फ्रैक्शन निकालना, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना आसान होता है। तो हमें क्या बोला है, इन तीनों का दो दो फ्रैक्शन इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है। तो हम निकालते हैं। पहला देखो हमें क्या है, सेवन अपॉन नाइन है, तो सेवन अपॉन नाइन का हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पहले निकालेंगे। अब इन दोनों नंबर को कोई भी नंबर से, मतलब कोई भी एक नंबर लो जिससे आप ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करोगे। तो हम थ्री ले लेते हैं, चलो सेवन मल्टीप्लाइड बाई थ्री, अब हमें नीचे भी उसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, थ्री से ही, तब हमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन मिलेगा। तो नाइन मल्टीप्लाइड बाई थ्री, तो अब देखो यहाँ पे आपका सेवन थ्री ज़ार क्या होता है, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे ट्वेंटी वन लिख दो, और यहाँ पे क्या आएगा, नाइन थ्री ज़ार क्या होता है, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन टू ज़ार एटीन, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे आप ट्वेंटी सेवन लिख दो। ये हमारा मिल गया एक, ठीक है, एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हमें मिल गया, ये हमारा पहला था। हमें दो निकालने बोला है, तो अब दूसरा निकालते हैं। अब दूसरे में हम सेवन अपॉन नाइन, अब दूसरे में हमें किसी और नंबर से दोनों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करना है। तो हम कौन सा नंबर चूज करते हैं, चलो सिक्स ले लेते हैं। तो सेवन मल्टीप्लाइड बाई सिक्स, कोई भी नंबर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन दोनों को सेम से करना है। वो नीचे गए देखो nine multiplied by six, six से ही मल्टीप्लाई कर, ऐसा नहीं कि यहाँ पे आप सिक्स ले लो यहाँ पे थ्री ले लो, नहीं, दोनों को सेम से मल्टीप्लाई करोगे तो ही आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन मिलेगा। अगर अलग ले लोगे तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको नहीं मिलेगा। ओके, इज इक्वल टू हमें क्या मिल जाएगा, सेवन सिक्स जार क्या होता है, सेवन सिक्स जार, देखो सेवन वन जार सेवन, सेवन टू जार फोर्टीन, सेवन थ्री जार ट्वेंटी वन, सेवन फोर जार ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जार थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जार फोर्टी टू। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ऊपर आ जाएगा फोर्टी टू और नीचे हमारा क्या आ जाएगा नाइन सिक्स जार क्या होता है, देखो नाइन वन जार नाइन, नाइन टू जार एटीन, नाइन थ्री जार ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जार थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जार फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जार फिफ्टी फोर। तो आपका क्या आएगा यहाँ पे फिफ्टी फोर। तो यहाँ पे देखो हमने दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाल दिए हैं, इस नंबर के दो हमने इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाल दिए, एक हमारा ये है ट्वेंटी वन अपॉन सेवन, एक हमारा फोर्टी टू अपॉन फिफ्टी फोर है। ओके, अब इसका दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, इसी तरीके से निकालना है जैसे हमने ऊपर किया है। चलो करते हैं।
हम यहाँ पे फर्स्ट लिखते हैं, पहला हम निकालेंगे क्या है हमारा four upon five is equal to, कोई भी नंबर से आप इसको मल्टीप्लाई करो तो हम ले लेते हैं two, four multiplied by two upon five multiplied by two. मैंने आपको बताया ना, टू आपने लिया है तो दोनों को टू से मल्टीप्लाई करना है, ऐसा नहीं करना है कि यहाँ पे आप थ्री ले लो या फोर ले लो। अगर आपने ऊपर टू से मल्टीप्लाई किया नीचे थ्री से किया ना तो आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन नहीं मिलेगा। दोनों को सेम से करोगे तभी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन मिलेगा। तो यहाँ पे देखो आपको फोर टू ज़र क्या मिल जाएगा, एट अपॉन फाइव टू ज़र क्या हो जाएगा, टेन। ये हमारा एक हो गया। अब दूसरा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालते हैं। सेकेंड में हमारा क्या है, फोर अपॉन फाइव। सेकेंड में आपको कौन सा नंबर लेना है, चलो हम ले लेते हैं फोर ले लेते हैं, ठीक है, फोर नहीं सेवन ले लेते हैं। चलो तो हमें four multiplied by seven upon five multiplied by seven करना है, इज इक्वल टू क्या आएगा हमारा आंसर। अब देखो फोर सेवन ज़र क्या होता है, फोर का टेबल पढ़ो, फोर वन ज़र फोर, फोर टू ज़र एट, फोर थ्री ज़र ट्वेल्व, फोर फोर ज़र सिक्सटीन, फोर फाइव ज़र ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़र ट्वेंटी फोर, फोर सेवन ज़र ट्वेंटी एट। तो हमारा आ जाएगा ऊपर ट्वेंटी एट। नीचे क्या आएगा, फाइव का टेबल पढ़ो, फाइव वन ज़र फाइव, फाइव टू ज़र टेन, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़र ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़र थर्टी, फाइव सेवन ज़र थर्टी फाइव। तो ये हमें मिल गया दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। सॉरी आपको दिख नहीं रहा था ना यहाँ से, ये हमारा मिल गया इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, ये दो मिल गया, इसका हो गया। अभी हम लास्ट वाले में चलते हैं। यहाँ पे देखो हमने दोनों निकाल दिया है, देखो यहाँ पे एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, यहाँ पे ये है, इस नंबर का हमें ये दोनों मिला है। ओके, अब चलो थर्ड वाले पे चलते हैं। थर्ड में हमें क्या है, तो देखो यहाँ पे हमारा है थ्री अपॉन इलेवन, थर्ड वाला है। ओके, तो इसका हमें दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, तो चलो पहला निकालते हैं हम थ्री अपॉन इलेवन। तो चलो हम ले लेते हैं इस बार कौन सा नंबर लेते हैं, फोर लेते हैं। तो three multiplied by four upon eleven multiplied by four, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिलेगा थ्री फोर ज़ार क्या होता है ट्वेल्व, और इलेवन फोर ज़ार क्या होता है फोर्टी फोर। ओके, अब देखो सेकंड, अभी हमें सेकंड निकालना है इक्वल फ्रैक्शन, तो यहाँ पे हम सेकंड वाला निकालते हैं थ्री अपॉन इलेवन। इस बार हम क्या ले लेते हैं, three multiplied by nine upon eleven multiplied by nine. क्या आएगा हमारा आंसर, थ्री नाइन ज़ार क्या होता है बच्चों, ट्वेंटी सेवन। ओके, तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिख दो, अपॉन इलेवन नाइन ज़ार क्या आता है नाइन्टी नाइन। तो हमने निकाल दिया ये दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। पहला क्या है हमारा ट्वेल्व अपॉन फोर्टी फोर, दूसरा क्या है हमारा twenty seven upon ninety nine. ये इसका दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। ओके, तो बच्चों हमारी ये वाला जो हमारा ये वाला प्रॉब्लम सेट है कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो और अच्छे से पढ़ लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स है। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.